नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल Next9news में। मैं आपकी होस्ट प्रांशी राठौर। उत्तर प्रदेश के विधानसभा चुनाव में करारी हार का सामना करने के बाद अब समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव की मुश्किलें बढ़ती हुई दिखाई दे रही हैं। सपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव के खिलाफ खड़े होते हुए दिखाई दे रहे हैं उन्हीं की पार्टी के कई मुस्लिम कार्यकर्ता। अपने पद से वह इस्तीफा देते हुए नजर आ रहे हैं और वहीं दूसरी ही तरफ उनके चाचा यानी कि प्रगतिशील समाजवादी पार्टी के प्रमुख सपा विधायक शिवपाल सिंह यादव भी उनसे काफी ज्यादा नाराज हैं। 26 मार्च के दिन जब लखनऊ के सपा कार्यालय में एक बैठक बुलाई गई और उस बैठक में शिवपाल यादव को बुलाया तक नहीं गया, आमंत्रित नहीं किया गया और उसी के चलते शिवपाल सिंह यादव अपनी नाराजगी को जाहिर किए। दिल्ली पहुंचे अपने भाई नेताजी मुलायम सिंह यादव से उन्होंने मुलाकात की और अपने घर इटावा अपनी कोठी वापस लौट गए। लेकिन जब उन्होंने सीएम योगी आदित्यनाथ से मुलाकात की, अटकलें तेज हो गई बीजेपी में शामिल होने को लेकर। हालांकि शिवपाल सिंह यादव ने अब उन अटकलों पर विराम लगा दिया है, कह दिया है कि वह तो अब नए संगठन की तैयारी में जुटे हुए हैं। इसी बीच अखिलेश यादव पर निशाना भी साध रहे हैं। यहां पर अपने गुस्से को उन्होंने जाहिर किया है सपा के कद्दावर नेता azam khan की खातिर। azam khan जो तकरीबन 26 महीनों से सीतापुर की जेल में बंद हैं, सीतापुर की जेल में बंद हैं azam khan, जिन पर बहत्तर रिपीट azam khan पर 72 मुकदमे दर्ज किए गए। साल 2019 में सांसद बनने के बाद आजम के खिलाफ 72 मुकदमे दर्ज किए गए, जिसके चलते वह अब भी जेल में बंद हैं। दरअसल आपको बता दें कि जहां एक तरफ azam khan इन मुकदमों के चलते जेल में बंद हैं, तो वहीं इन मुकदमों में से 71 में उन्हें जमानत मिल चुकी है, लेकिन एक शत्रु संपत्ति का मामला बाकी रह गया है और इस मामले पर अब सुनवाई होगी 2 मई के दिन। जहां एक तरफ सुप्रीम कोर्ट तक ये मामला पहुंच गया है, इसी बीच azam khan की रिहाई को लेकर जिस तरीके से इस वक्त हंगामा मचा हुआ है, मुस्लिम नेता इंतजार कर रहे हैं कि कब azam khan को रिहा किया जाएगा। यदि azam khan ईद से पहले रिहा हो जाते हैं तो ये ईद काफी ज्यादा शानदार होगी उनके परिवार के लिए, उनके खुद के लिए और कई मुस्लिम नेताओं के लिए भी। इसी दौरान देखने को मिल रहा है कि azam khan के परिवार को शानदार तोहफा मिला जब azam khan से मुलाकात करने शिवपाल सिंह यादव तो पहुंचे ही, लेकिन शिवपाल सिंह यादव के बाद मुलाकात करने पहुंच गए कांग्रेस के वरिष्ठ नेता आचार्य प्रमोद कृष्णम। आचार्य प्रमोद कृष्णन ने रिपीट जहाँ एक तरफ आचार्य प्रमोद कृष्णम ने मुलाकात की azam khan से, वहीं दूसरे ही दिन वह azam khan के परिवार से मिलने भी पहुँच गए। azam khan के परिवार को उन्होंने शानदार तोहफे दिए। दरअसल आपको बता दें कि azam khan की पत्नी से उन्होंने मुलाकात की, बच्चों से मुलाकात की और उन्हें ईदी भी भेंट की। इस दौरान देखने को मिल रहा है कि azam khan का परिवार भी इस वक्त सुर्खियों में आ चुका है। आज हमारे इस प्रोग्राम में हम बात करेंगे azam khan की पत्नी डॉक्टर tanzeem fatima के बारे में। tanzeem fatima भी राजनीति की दुनिया का एक जाना माना नाम है। वह भी azam khan की तरह कई बार विवादों का सामना कर चुकी हैं। चले बताते हैं इस रिपोर्ट के जरिए tanzeem fatima के बारे में। समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव से इस वक्त काफी ज्यादा नाराज हैं सपा के कद्दावर नेता azam khan. सीतापुर जेल जब पहुँच गए सपा विधायक रविदास मेहरोत्रा उनसे मिलने, तो azam khan ने मिलने से इनकार कर दिया। वहीं शिवपाल सिंह यादव के साथ अब उनके कितने अहम फैसले देखने को मिल सकते हैं, ये तो रिहाई के बाद ही पता चलेगा। फिलहाल देखा जाए तो azam khan की रिहाई पर इस वक्त मांग की जा रही है और अखिलेश यादव से मुस्लिम नेता अपनी नाराजगी को जाहिर कर रहे हैं। आपको बता दें कि जहाँ एक तरफ azam khan की रिहाई को लेकर जो अपडेट्स आ रही हैं, वहीं रिहाई पर अब सुनवाई होगी सुप्रीम कोर्ट में 2 मई के दिन। इसी बीच azam khan के परिवार को सहारा मिल रहा है कई नेताओं का। जहाँ एक तरफ azam khan से जेल में मिलने के बाद कांग्रेस के वरिष्ठ नेता आचार्य प्रमोद कृष्णम उनके घर पहुँच गए। घर पहुंचकर परिजनों से मुलाकात की और ईदी भी परिवार के सदस्यों को भेंट की। इतना ही नहीं, उन्होंने समाजवादी पार्टी पर तंज भी कस दिया। जब उन्होंने मुलायम सिंह यादव का ख्याल नहीं रखा तो वह azam khan का कैसे रखते। आपको बता दें कि वरिष्ठ नेता प्रमोद कृष्णम ने मुलाकात की azam khan की पत्नी डॉक्टर tanzeem fatima से। उन्होंने बातचीत की और परिवार के लोगों को ईदी भी भेंट की और मीडिया से बात की। कहा कि उन्हें समझ नहीं आ रहा है कि azam khan को क्यों सजा मिल रही है। azam khan पर काफी अत्याचार हुए हैं और अब फैसले की घड़ी आ गई है कि जल्द ही उन्हें जेल से रिहा किया जाए। आपको बता दें यहाँ पर azam khan की पत्नी के बारे में, azam khan की पत्नी भी राजनीति की दुनिया का जाना माना नाम है। वह भी विवादों का सामना कर चुकी हैं। दरअसल azam khan की पत्नी डॉक्टर tanzeem fatima भी काफी ज्यादा सुर्खियों में रही हैं। azam khan की पत्नी के बारे में बात की जाए तो वह इकहत्तर साल की हैं। जानकारी के लिए आपको बता दें, tanzeem fatima के बारे में राजनीति की दुनिया में कदम रखने से पहले शिक्षण कार्य में वह जिंदगी बिता रही थी, लेकिन जब वह सांसद बनी तो उनकी मुश्किलें बढ़ गईं। विधायक बनी तो वह जेल पहुंच गई। azam khan की तरह ही वह विवादों का सामना करती हुई नजर आई हैं। आपको बता दें कि रामपुर सदर विधानसभा सीट हमेशा से ही चर्चा में रही है। उत्तर प्रदेश की ये सीट है। साल उन्नीस सौ बावन के बाद इस सीट से सिर्फ मुस्लिम उम्मीदवार ही विधायक बने हैं। रामपुर सपा सांसद azam khan का गढ़ कहा जाता है। यहाँ पर वह नौ बार विधायक चुने गए हैं। साल दो हज़ार उन्नीस में लोकसभा चुनाव में रामपुर की जनता ने उन्हें चुनकर लोकसभा भेज दिया। वहीं उनकी पत्नी के बारे में बात की जाए, समाजवादी पार्टी ने azam khan की पत्नी राज्यसभा सांसद tanzeem fatima को मैदान में उतारा। tanzeem fatima ने भगवा माहौल में बीजेपी के भारत भूषण हराकर अपनी फतह का झंडा लहरा दिया। यूपी के हरदोई के बिलग्राम से tanzeem fatima का गहरा रिश्ता रहा है और आज़ादी के बाद दस मार्च साल उन्नीस सौ उनचास में तंजीम का बिलग्राम में जन्म हुआ था। तंजीम पढ़ाई में काफी अच्छी रही हैं। अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय से तंजीम ने एमए किया है, एमफिल किया है, पीएचडी की डिग्रियां भी उन्होंने हासिल की हैं। वहीं शिक्षण कार्य में उन्होंने अपना पेशा बनाया। वहीं वह शिक्षा विभाग में राजनीति शास्त्र की प्रोफेसर भी बनी। लेकिन यहाँ पर बात की जाए राजनीति की दुनिया को लेकर, राजनीति की प्रयोगशाला उनके घर में रही और azam khan जो राजनीति का जाना माना नाम रहे हैं। azam khan जो राजनीति की दुनिया का जाना माना नाम है। साल दो हज़ार चौदह में नानकुर के बाद tanzeem fatima समाजवादी पार्टी के टिकट पर राज्यसभा की सांसद चुनी गई और साल दो हज़ार पंद्रह में जनवरी के महीने में सामाजिक न्याय और सशक्तिकरण की एक समिति के सदस्य के लिए उन्हें नामित किया गया। लेकिन जब वह सांसद बनी तो इसके बाद मुश्किलें बढ़ गई। साल दो हज़ार उन्नीस में उपचुनाव में tanzeem fatima समाजवादी पार्टी की विधायक बन गई, लेकिन मुसीबतें उनके सामने आ गईं। अपने पति और बेटे के चलते सीतापुर जेल पहुंच गईं tanzeem fatima. आपको बता दें, azam khan जिन पर कई मामले दर्ज हैं, जिन पर कई आरोप लगाए गए, वहीं इन्हीं में से एक मुकदमे में azam khan की पत्नी tanzeem fatima और स्वार विधानसभा सीट से विधायक रहे उनके बेटे अब्दुल्ला भी जेल पहुंच गए। दरअसल आपको बता दें, ये मामला रहा बेटे अब्दुल्ला के दो जन्म प्रमाण पत्र बनवाने के आरोप के चलते। साल 2019 में उन पर मुकदमा दर्ज करवाया गया और इसी मामले के चलते tanzeem fatima भी जेल पहुंच गई। वहीं जानकारी के लिए आपको बता दें, तकरीबन जेल में 10 महीने तक रही tanzeem fatima और 10 महीने बाद जब उन्हें जेल से रिहा किया गया, उस दौरान उन्होंने मीडिया से बातचीत की, कहा कि वह जेल में 10 महीने रही हैं और न्यायपालिका पर पूरा भरोसा है। उन्होंने कहा कि कॉलेज में प्रोफेसर रही, 60 साल तक उनके चरित्र पर कोई भी दाग नहीं लगा, लेकिन उसके बाद एक के बाद एक दर्जनों मुकदमे लिखे गए, ये उन्हें समझ नहीं आया। मैं क्या अचानक क्रिमिनल हो गई? जैसे न्यायपालिका से मुझे इंसाफ मिला है, वैसे ही azam khan साहब को भी इंसाफ मिलेगा। जेल में मुझे कोई सुविधा नहीं दी गई, आम कैदियों की तरह बैरक में रखा गया। tanzeem fatima ने बताया कि रिहाई के समय azam khan से कोई मुलाकात तक नहीं हो पाई। azam khan की पत्नी tanzeem fatima जेल में कई मुश्किलों का सामना भी की, लेकिन अब वह परिजनों के साथ घर पर हैं, लेकिन azam khan की रिहाई का बेसब्री से इंतजार कर रही हैं। आप सभी ने देखा जाना इस रिपोर्ट के जरिए tanzeem fatima के बारे में। azam khan जो राजनीति की दुनिया का जाना माना नाम है, जिन्होंने राजनीति में काफी कुछ करके दिखाया और समाजवादी पार्टी में azam khan के चलते मुस्लिम फैक्टर कई हद तक बढ़ता हुआ नजर आया है। लेकिन आज azam khan के लिए जिस तरीके से समाजवादी पार्टी का समर्थन देखने को नहीं मिला है, तो वहीं समाजवादी पार्टी से एम फैक्टर दूर होता हुआ भी चला जा रहा है। फिलहाल देखा जाए तो परिवार को इंतजार है ईद से पहले azam khan की रिहाई का। इस रिपोर्ट इस रिपीट हमारे इस प्रोग्राम में इतना ही। बाकी की तमाम अपडेट्स जानने के लिए देखते रहिए next9news।